Welcome to my channel. आज हम पढ़ने वाले हैं कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन के बेस पर क्वेश्चन। क्वेश्चन दिया है N.T.P के आधार पर। इसमें क्वेश्चन दिया है 8। सबसे पहले इसमें हम क्वेश्चन को पढ़ेंगे। क्वेश्चन को पढ़ने के बाद इसका गिवन लिखेंगे, गिवन के बाद इसको सॉल्यूशन करेंगे। क्वेश्चन में दिया हुआ 8 NTP volume of 1 kilogram air is 0.7313 metre base to cube. Calculate the gas constant of air if, अब पहली कंडीशन दी है, एक N.T.P में दिया हुआ है, वॉल्यूम दिया हुआ उसका 0.7313 मीटर बेस टू क्यू और मास दिया हुआ है 1 किलोग्राम। निकालना क्या है इसमें, गैस कांस्टेंट निकालना एयर का। तो इसके लिए हम गिवन लिख लेंगे। तो मास ऑफ एयर दिया है M equal to 1 kilogram, volume दिया है zero point V equal to zero point seven three one three metre base to cube. निकालना क्या है इसमें, गैस कांस्टेंट निकालना है। इसके आधार पर फिर हमको एक आगे दिया हुआ है, नेक्स्ट दिया है if pressure and temperature of air are 10 bar and 400 degree centigrade respectively. यदि हम एयर का pressure 10 बार ले रहे हों और temperature 400 डिग्री सेंटीग्रेड ले रहे हों, so find mass of air volume. Mass निकालना है एयर का, जिसमें आयतन लेंगे हम 3 मीटर बेस टू क्यू। तो हम इसका गिवन लिखेंगे तो पी इक्वल टू हो जाएगा 10 बार, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर में चेंज करेंगे तो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर में चेंज करने के लिए 10 into ten base to five newton per metre square हो जाएगा। टी इक्वल टू हो जाएगा 400 डिग्री सेंटीग्रेड, केल्विन में चेंज किया तो 400 प्लस 273 कर दिया तो होगा 673 डिग्री केल्विन के बराबर। आयतन दिया हुआ 3 मीटर बेस टू क्यू, इसमें निकालना क्या है, मास निकालना है। सो हमने एक गिवन डाटा लिखा हुआ है। गिवन डाटा के बाद हमारे पास दो कंडीशन में क्वेश्चन दिया हुआ है। सबसे पहले हम करेंगे फर्स्ट वाली कंडीशन का क्वेश्चन सॉल्व। फर्स्ट कंडीशन में हमारे पास क्या है, फर्स्ट कंडीशन में क्वेश्चन ये वाला है। अगर इसके आधार पे हम करेंगे, सबसे पहले इसके आधार पे करेंगे तो हम इसमें सबसे पहले देखें क्या क्या दिया है, क्या क्या चीज़ निकालनी है। तो इसमें हमको मास ऑफ एयर दिया है 1 किलोग्राम, वॉल्यूम दिया है 0.7313 मीटर बेस टू क्यूब और आर हमको इसमें निकालना है। तो इसके लिए हम सॉल्व करें तो आ, हमको कंडीशन दी थी पहले में N.T.P। N.T.P का मतलब होता है, फुल फॉर्म होता है नॉर्मल टेम्परेचर एंड pressure. हमेशा थर्मल, अ, में नॉर्मल टेम्परेचर जो होता है वो होता है डिग्री सेंटीग्रेड में देखा जाए तो 0 डिग्री सेंटीग्रेड होता है नॉर्मल टेम्परेचर। केल्विन में चेंज करें तो 0 प्लस 273 करते, इसलिए हमारे पास टेम्परेचर हो जाता है 273 डिग्री केल्विन। ये नॉर्मल टेम्परेचर होता है 273 डिग्री केल्विन। नॉर्मल pressure जो होता है वो होता है 1 एटमॉस्फेयर। 1 एटमॉस्फेयर इक्वल टू होता है, इसको न्यूटन पर मीटर स्क्वायर में चेंज करें तो 1 इंटू एटमॉस्फेयर, 1 एटमॉस्फेयर को अगर हम न्यूटन पर मीटर स्क्वायर में चेंज करते हैं तो हम इससे मल्टीप्लाई करते हैं 1.01325 into ten base to five newton per metre square में। इसको मल्टीप्लाई करते हैं तब हम जाके न्यूटन पर मीटर स्क्वायर में कन्वर्ट कर पाते हैं एटमॉस्फेयर को।
क्योंकि वन एटमॉस्फेयर इक्वल टू ये होता है one point zero one three two five. ये हमको याद करना पड़ेगा, या आपको स्टीम टेबल में भी लिखा हुआ मिल जाएगा। स्टीम टेबल में भी लिखा हुआ है वन एटमॉस्फेयर को अगर कन्वर्ट करना है न्यूटन पर मीटर स्क्वायर में तो हम इसको चेंज कर सकते हैं। तो स्टीम टेबल से भी देख सकते हैं, इसके अलावा हमको याद भी कर सकते हैं। तो one point zero one three two five into ten base two five newton per metre square से मल्टीप्लाई कर देंगे तो pressure आ जाएगा, नॉर्मल pressure आ जाएगा one point zero one three two five into ten base two five newton per metre square. अगर हम वन एटमॉस्फेयर के फॉर्म में याद ना करें तो हम न्यूटन पर मीटर स्क्वायर के फॉर्म में भी याद कर सकते हैं। हमेशा नॉर्मल pressure जो रहेगा वो ये रहेगा one point zero one three two five into ten base two five newton per metre square. So हम दो चीज़ें भी याद कर सकते हैं इसमें। अगर हम N T P आया है तो N T P में हम नॉर्मल temperature याद कर लेंगे two seventy three degree centigrade kelvin, और नॉर्मल pressure कर लेंगे याद one point zero one three two five into ten base two five newton per metre square. दो चीज़ याद कर सकते हैं। इसके बाद हम जनरल Gas Equation लगा देते हैं। जनरल Gas Equation क्या होती है, P V equal to M R T. निकालना क्या है इसमें, आर निकालना है। आर इसमें गैस कांस्टेंट है तो आर की वैल्यू निकाल दो, आर इक्वल टू हम रख देंगे P V upon M T, क्योंकि आर यहाँ से बाहर निकाल लेंगे, बाकी एम टी को हम इस साइड भेज देंगे तो P V upon M T बचेगा यहाँ पर। पी हमको ये रख देना है तो one point one, one point zero one three two five into ten base two five कर देंगे। इंटू वॉल्यूम हमको क्वेश्चन में दिया था zero point seven three one three upon M, mass हमको दिया था वन के जी, ये लिखा हुआ है, तो वन इंटू temperature हमको कितना था two seventy three degree kelvin, तो टू सेवेंटी थ्री। इसको जब हमने पुट किया, पुट करने के बाद इसको हमने सॉल्व किया, तो इसको सॉल्व करने के बाद हमारे पास आंसर आया कैलसी में two seventy one point four kilo joule per kilogram kelvin. तो गैस कांस्टेंट आ गया है सॉल्व करने पर R equal to two seventy one point four kilo joule per kilogram kelvin. So हमारे पास जो क्वेश्चन है वो यहाँ तक का सॉल्व हो गया कंप्लीट, स्टार्टिंग से लेकर के यहाँ तक का सॉल्व हो गया। अगर हमको क्वेश्चन इतना भी आ सकता है, क्वेश्चन हमको यहाँ तक का भी आ सकता है, यहाँ से यहाँ तक के लिए एग्जाम में, या फिर इतना पूरा भी आ सकता है। अगर पूरा करना हो तो ये दूसरी स्टेज में सॉल्व होगा। हम दूसरा स्टेज में जब सॉल्व करेंगे तो दूसरे स्टेज में हमको क्या दिया, यहाँ के बाद हम स्टार्ट करते हैं यहाँ के लिए। यदि हम pressure और temperature ले रहे हैं एयर का टेन बार और फोर हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड, मतलब पी इक्वल, सेकंड कंडीशन आ गई, पी इक्वल टू है टेन बार, इसको हमने न्यूटन पर मीटर स्क्वायर में चेंज किया तो ten into ten base two six newton per metre square हो जाएगा। ये, ये मीटर होगा, मिलीमीटर नहीं रहेगा, यहाँ पर रहेगा मीटर स्क्वायर, तो ten into ten base two five newton metre square हो जाएगा। टी इक्वल टू हो जाएगा four hundred degree centigrade, kelvin में चेंज करेंगे तो four hundred plus two seventy three तो हो जाएगा six seventy three degree kelvin. Volume हमको दिया है three metre base two cube, तो V equal to three metre base two cube हो जाएगा। इसमें निकालना क्या है, मास ऑफ एयर निकालना है, तो एम इक्वल टू इसमें कैलकुलेट करेंगे। तो इसके लिए हम जब सॉल्व करेंगे तो हम इसमें फिर एक क्वेश्चन लगा देंगे, Gas Equation. Gas Equation ये होती है P V equal to M R T.
निकालना क्या है इसमें, मास ऑफ एयर निकालना तो एम इक्वल टू हो जाए P B upon R T रख देंगे, वैल्यू पुट कर देंगे। pressure कितना है ten into ten base to five ये है, वी वॉल्यूम हमको three metre base to cube है तो थ्री रख देंगे, अपॉन आर को हम ये वाले आर का यूज कर सकते हैं। अगर हमको ये आर नहीं करना तो हम टू एट्टी सेवन भी कर सकते हैं, लेकिन हमारे पास यह आर की वैल्यू निकाली है इसी क्वेश्चन में, तो इसी क्वेश्चन के आधार पर रख देंगे। तो two seventy one point four ये रख देंगे, इंटू temperature हमारे पास दिया है six seventy three degree kelvin, तो सिक्स सेवेंटी थ्री रख देंगे। इसको जब हम कैल्सी से सॉल्व करेंगे, इसको पूरे को जब हम सॉल्व करेंगे कैल्सी से, तो इसमें हमारे पास मास आ जाएगा, तो मास आ जाएगा sixteen point four two kilogram. इस टाइप से हम मास ऑफ एयर निकाल सकते हैं, M equal to sixteen point four two kilogram. तो इसमें जो क्वेश्चन दिया है दो कंडीशन में दिया हुआ है। हमेशा जब भी हमारे पास निकालने को आता है तो pressure temperature के फॉर्म में दिया जाएगा। तो pressure temperature के फॉर्म में हमारे पास ये क्वेश्चन दोनों को मिक्स करके दिया है। तो N T P अगर दिया तो N T P में नॉर्मल temperature और नॉर्मल pressure लिया रह जाएगा, इसके आधार पर करेंगे इसकी। और जो क्वेश्चन दिया है तो क्वेश्चन के आधार पर भी कर सकते हैं। तो इसमें मास निकाल लिया, एक में कैरेक्टरिस्टिक कांस्टेंट निकाल लिया है, गैस कांस्टेंट ऑफ एयर।